नमस्कार मैं जोती अपना लाइब.news से आप सबों का स्वागत करती हूँ दोस्तों आज हम लोग कारेकरम सुरू हो रहा है जिस कारेकरम का नाम है अपना धरोहर अपना धरोहर की पहले एपिसोड में यहार की राज़ानी पटना में खड़े है और पटना के अगम कुवा इस्थित माता सीतला के मंदिर में है माता सीतला के मंदिर की कुछ रोचक कहानिया है और यहां पे जो कुवा इस्थित है उस कुए का नाम है अगम कुवा जो अगम का मतलब होता है पाताल और लोगों का कहना है कि यहां से कहानिया उतनी ही पुरानी है जितनी पुरानी यहां का इतिहास यहां का अगम कुआ समराट अशोक के टाइम से जुड़ा हुआ है और अगम कुआ कि जो कुछ माननेताए है कुछ कहानिया है जो अनसूल जी रोचक कहानिया है आप लोगों को मैं आज बताऊंगी तो आईए चलते हैं यहां के पंडी जी से जानते हैं और देखते हैं कि यहां के कुवा की और यहां के मंदिर की क्या माननेता है आई ही हम लोग जानते है है यहां के पंडिर जी से यहां से जोड़ी कुछ मानेता है रहसे पंडी जी यहां के मंदिर की जो मानेता है वो किस प्रकार है मानेता यही है को जीतने को बाल वस्चा नहीं होता है अद जोहा है अश्यक्श आठाहाँ बना हुआ है इstairsлять आहिए मंदिर पुराना था, नवी के लिए गाल या। इस मंदिर के अगल के नाम से जानते हैं इस की क्या माने का है? इसको अरद बाणी पर पालबॉच्चे नहीं होती है तो पर फॉपानी से असना करने पर ऺणा धिर बताया जाता है जो भी दी करना पड़ता है जो उडिई पूरा हो जाता है Mussok living पालहिं हॉपार है अचर ये कुआ जो है इस कुवा का मतलब कुछ इतिहास है, जैसे कि लोग बोलते हैं, इस कुवा का जो पानी है, वो पाताल तक जाता है, यहाँ कुवा का जो रास्ते है, वो पानी पाताल से आता है, यहाँ कुवा का जो रास्ते है, वो पानी पाताल से आता है, मतलब उसके बारे में कुछ आ बत मतलब है सीजन में जैसे जितना मी सीजन है वैसे सब में कलर चेंज होता है कौन कर से कलर मतलब चेंज होते है इसमें मधियला कलर हो जाती है हरा में हो जाती है काला में हो जाती है और भूरा टैप में हो जाती है साथ कलर में हो जाती है अगुए के बारे में कुछ कहानी हो आप कुछ बताए के सम्राथ के टाइन की कुछ रहुत है यही सब सुने हैं, इद्वाही राए तो आप यहां पे कितने दिन से रह रहे हैं? हो गया है वगार आपके जो सारे पूरवज हो गह रहा हैं सब यहीं पे रहे हैं तो क्या आप हम लोग को एक कुवा दिखा को कि? आइए देखे यह है अगम कुवा जहां पे रास्ता यहां का जो पाताल की दूर जाता है तो यहीं से जाता है देखे यह है अगम कुवा जहां पे रास्ता यहां का जो पाताल की दूर जाता है तो यहीं से जाता है तो दो बार इसका यह किया गया था उप्षवाया जया था लेकिन संभव नहीं होता है इसका पानी खतम नहीं हो इक वार ब्रेटी स्काल में हुआ थो एक वार मुखमंति जो पूर मुखमंति लालु पर साथ थे वो करवाया थे अच्छे यह मंदिर जो है सो बहुत पहले मतल हैं लिए मुखंग बहुत जमाले से मतलब यह रहानी है सम्राथ असोग के जमाले से इसके गःवाय का तो आपको यह बता हैं उप्ट नहीं हो इसका आप आपनी को इताते हैं कि यह पताल से मतलब इसका कोई अभी तक मतलब जब गहराय का पता ही नहीं चला तो कुछ कहा नहीं जा सकता है यहां मतलब जिसको अपना धार्णा सबाते हैं मंतर मानते हैं जो फूरा होता है सभी अपना नवरात्री में क्या मतलब कुछ सपेसल तरीके से मनाया जाता है तो इसे चैती नावरात्रे फर्शो से सुरू हो रही है तो उसमें किया कारिकरम हो छूरू नौ दिन का करीरम है इस प्रकार है नौ दिन एक है करश कесь दखाया जाता है तैसे तैसनी को ऊजिन जैते यहां पर कुछ अलग जैसे कि जो भोग का परसाद लगता है, उनका परसाद होता है बासी, मतलब जैसे पूरी, खीर, गुलगुला, यह सब जो चढ़ाया जाता है, वो इनका इस परसाद है, मेन परसाद होता है, मतलब ठंडा परसाद होता है, बासी मतलब जैसे की ठंडा होता है, इनका फरसाद गर्म नह तो आप लोगों ने देखा कि आज यहां पे अगम कुवा में अगम कुवा के कुवे के बारे में रहस्य जो थी उनो ने जे फंदी जो ने आज हम लोगों को सबको बताया